Digital world computer centre classes में आपका स्वागत है। मैं आपको MS-Excel सिखा रहा था और मैंने बताया था कि MS-Excel में ये जो होते हैं वन टू थ्री फोर, इसको रो बोलते हैं और ये ए बी सी डी इसको कॉलम बोलते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि जो रो होते हैं इसकी संख्या दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर होती है। मैंने आपको बताया था कि रो जो होते हैं दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होते हैं। पहले जो ओल्ड वर्जन चलता था उसमें पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस रो होता था, लेकिन अभी जो है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर है। लेकिन अगर आपको कोई कहे कि कैसे हम ये पता लगाएँगे कि सच में इतना रो होता है या नहीं, प्रूफ करने के लिए कहा जाए तो मैं कैसे करूँगा, तो बहुत ही इजी है। ये देखो यहाँ वन टू थ्री है, तो यहाँ से वन से स्टार्ट हुआ, लास्ट वाला रो कितना होगा दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। तो कैसे पता लगाएँगे, तो बहुत ही इजी है। आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल का बटन प्रेस करके डाउन एरो की प्रेस करोगे तो लास्ट वाले रो पे चले जाओगे। तो देखते हैं हम यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर हम आके कंट्रोल कीबोर्ड से प्रेस किए, कंट्रोल है ना, कीबोर्ड से प्रेस किए और डाउन एरो की। तो देखो मैं कहाँ चला आया, यहाँ इसके नीचे जाते हैं, हम एरो एरो प्रेस कर रहे हैं, इसके नीचे जा रहे हैं, यहाँ से भी हम कर सकते हैं, नीचे जा रहे हैं। देखो इसके बाद नहीं है, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर ये लास्ट रो है। तो इस तरह से मैंने प्रूफ करके आपको दिखाया कि एक्सेल में दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होता है। अगर हमको रो जो है फर्स्ट रो पे वापस जाना हो तो कंट्रोल के साथ अप एरो की प्रेस करेंगे तो हम पहले पे पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पर कंट्रोल के साथ कीबोर्ड से मैं अप एरो की प्रेस कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर आ गया। तो इस तरह से मैंने आपको प्रूफ करके दिखाया कि एक्सेल में दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होते हैं। कैसे? एकदम सिंपल है। आप कंट्रोल के साथ डाउन एरो की प्रेस करोगे तो सबसे लास्ट रो पे पहुंच जाओगे, तो यहाँ पर लास्ट रो है, और कंट्रोल के साथ आप एक एरो की प्रेस करोगे तो यहाँ पर पहुंच जाओगे। तो इस ट्यूटोरियल्स में मैं आपको क्या बताने जा रहा हूँ कि कितना रो होता है। अब मैं इसी ट्यूटोरियल में आपको बताने जा रहा हूँ कि एक्सेल में कैसे प्रूफ करेंगे कि इतना कॉलम होता है। कितना होता है? तो पहले वाले जो वर्जन थे उसमें दो सौ छप्पन कॉलम होते थे और अभी जो लेटेस्ट वर्जन चल रहा है उसमें सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम होते हैं। तो कैसे प्रूफ करेंगे? तो यहाँ पर तो आसान था, one two three four five number था तो ये हो गया। लेकिन यहाँ पर ए है, बी है, सी है, जेड तक छब्बीस होगा, फिर जेड के बाद ए ए ए बी से ए जेड, फिर बी ए बी बी से बी जेड। तो यहाँ पर तो नंबर नहीं है तो मैं कैसे proof करूँगा? तो यहाँ पर हम हैं कंट्रोल के साथ, कंट्रोल के साथ अगर मैं राइट एरो की प्रेस करूँगा तो लास्ट कॉलम पे चला जाऊँगा। तो कंट्रोल प्रेस किया मैंने कीबोर्ड से और राइट एरो की, तो मैं ये लास्ट वाले कॉलम पे चला आया, लेकिन यहाँ पर तो नंबर नहीं है तो इससे पता नहीं चल रहा है कि ये सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी है। कंट्रोल के साथ लेफ्ट एरो की प्रेस करूँगा तो ए पे आ जाऊँगा, तो यहाँ पर तो नंबर नहीं है तो कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए एक मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे कि क्या है, अगर हम यहाँ पर ऐसे क्लिक कर दें तो ये पहला रो से लेकर लास्ट रो तक सेलेक्ट हो गया, और अगर ऐसे मैं करूँगा तो ये जो है पहला कॉलम ए से लेके लास्ट कॉलम तक सेलेक्ट हो गया। तो एक ऑप्शंस होता है यहाँ पर जिसको बोलते हैं सीरीज में जाएंगे हम यहाँ पर, यहाँ जो ऑप्शंस है ये ऑप्शंस, ये ऑप्शंस का नाम है फील। फील के अंदर एक ऑप्शन मिलेगा सीरीज। इससे क्या होता है तो थोड़ा सा मैं बता रहा हूँ। मान लो कि मैं यहाँ पर वन लिख देता हूँ और यहाँ से लेके मैं यहाँ तक सेलेक्ट कर लेता हूँ, और यहाँ पर मैं जाता हूँ और यहाँ पर जाके सीरीज में जाता हूँ और मैं चाहता हूँ कि यहाँ से लेके यहाँ तक वन टू थ्री लिखा जाए, तो यहाँ पर स्टेप वैल्यू में वन ही रखेंगे और ओके करेंगे तो एक से लेके दस तक लिखा गया। तो इसी तरह से मैं यहाँ पर वन लिखता हूँ, वन लिखकर इसको मैं ऐसा सेलेक्ट करता हूँ तो क्या हुआ, एक से लेके मतलब ये जो ए है, ए से लेके लास्ट कॉलम तक सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ पर मैं जाता हूँ और यहाँ पर मैं सीरीज में जाता हूँ और यहाँ पर वन का स्टेप लिख के ओके कर देता हूँ। तो देखो ये यहाँ से लेकर लास्ट तक लिखा गया। तो कंट्रोल के साथ मैं राइट एरो प्रेस करता हूँ तो देखो लास्ट वाले कॉलम पे सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी लिखा गया। कंट्रोल के साथ अगर लेफ्ट एरो प्रेस करता हूँ तो, तो इस तरह से मैंने आपको proof karke दिखाया कि एक्सेल में दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर रो होते हैं और सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम होता है। तो दोस्तों आपको मैं एक्सेल में इस तरह से आगे और भी वीडियो में सिखाता रहूँगा। इसके पहले भी मैंने जो भी वीडियो बनाया है वन बाय वन करके आप देखो, और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब आप लोगों ने नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों को कहो सब्सक्राइब करने के लिए। नमस्कार।